जिन्वा टाइम्स के नियूज रूम से में आपके साथ सोहेल बिहार पुलीस रिक्वाइरमेंट कॉंस्टेबल के 1188 सी पदों पर होनी है भरती आयोग ने जारी किया ये जरूरी नोटिस बिहार पुलीस बिहार सेन्य पुलीस विसे सीक्रत इंडिया रिजर्व वाहिनी बिहार राजी ओध्योगिक सुरक्षा वाहिनी में सिपाही के 1188 सी पदों पर भरतीया होनी है इन पदों पर 4 नवंबर आवेदन करने की आखरी तारीफ है लेकिन कुछ उम्मीदवारों को इसमें छूट दी जा रही है और वे 7 नवंबर तक आवेदन कर सकते हैं वेबसाइट csbc.bih.nic.in पर चारी नोटिस के मताविक विग्यापन संक्या 2-2018 के वेशे एक भ्यार थी जिन होने विग्यापन संक्या 2-2019 के अंतरगत आवेदन करते समय किसी कारण वस अपना आवेदन रद कर दिया है और निधारित पुम्र सीमा से अधिक हो जाने के कारण कुने अपना आवेदन नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए दिनाग 5-11-2019 से 7-11-2019 तक आउनलाइन आवेदन करने है तू अलग से प्रबंद किया गया है पद का नाम कॉंस्टेबल होगा 1188 सी पद हैं उम्मीदवार बारवी पास होना चाहिए सामानिय उम्मीदवारों के लिए नियुनतम उम्र 18 साल और अधिकतम उम्र 25 साल निर्धारित की गई है उम्र की करना 1 अगर्स 2019 से होगी मैट्रिक सर्टिफिकेट में जो उम्र दी गई है वही देखी जाएगी 21,700 रुपे से 79,100 रुपे तक की सेलरी आपको भी आवेदन, फीज, जनरल, EWS, OVC को 45,500 रुपे देने होंगे SCST 112 रुपे पहले चरण में उम्मीदवारों को लिखित परिक्षा देनी होगी लिखित परिक्षा का इसकर बार भी होगा और इसमें objective टाइप सवाल पूछे जाएंगे लिखित परिक्षा सो अंको की होगी ये परिक्षा सिर्फ क्वालिफाइंग होगी यानि कि इसमें हासिल हुए अंको को मेरिट में नहीं जोड़ा जाएगा दूसरे चरण लिखित परिक्षा में पास होने वाले उमीदवारों को दूसरे चरण की शारिरिक दक्षिता परिक्षा के देनी होगी शारिरिक योग्यता दक्षिता परिक्षा कुछ सो अंको की होगी फाइनल मेरिट लिस्ट सारी रिक योगेता में तीन इस परदाओं तोड़ उची कूद और गोला फेक में उम्मीदवार दुआरा प्राप्त कुल अंकों के आधार पर बनेगी योगे उम्मीदवार ओफिशियल वेबसाइट csbc.bih.nic.in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आप वहाँ भी जागर के आवेदन कर सकते हैं जन्वार टाइमस के साथ जुले रहने के लिए जन्वार टाइमस के न्यूश चैनल को सबस्क्राइब जरू करें धन्यवाद